Hi everyone, this is Pawan Sharma. बात करते हैं मंडे के सेशन के लिए for Nifty, bank Nifty, financial Nifty and intraday stocks के लिए। लास्ट क्लोजिंग की बात करें निफ्टी का, निफ्टी क्लोज एट 22040। हमारे पास एक क्रूशियल लेवल है निफ्टी का, दैट इज 22125। ऐसा लग रहा है कि इसको टेक आउट करना निफ्टी के लिए ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। अब इसके ऊपर का क्लोजिंग का मतलब, पहले हम बात कर रहे थे कि निफ्टी को पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है 22,000 के ऊपर क्लोज करना, जो पहला टास्क कंप्लीट हो गया है। अभी जो सेकंड टास्क है दैट इज 22,125, अगर ये कंप्लीट कर लेता है निफ्टी तो आराम से आपको जो टारगेट मिलेंगे 22,400 से लेके 22,600 के मिलेंगे। ये हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं? हमने इसके लिए यूज़ किया था फिबोनाची, फिबोनाची उसके अकॉर्डिंगली हम अगले जो हमारे आने वाले लेवल्स हैं जहां मार्केट ने आज तक टच नहीं किया है उन लेवल्स को हम अकॉर्डिंगली आइडेंटिफाई कर पाते हैं। मार्केट ऑलमोस्ट उन्हीं के अकॉर्डिंगली रिएक्ट करती है, तो इसीलिए हमारे नेक्स्ट टारगेट ये रहेंगे। अभी जैसे हमने कहा कि ये हमारा लेवल कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं लग रहा है इसको टेकआउट करना, तो इसके लिए क्या-क्या फैक्टर्स हैं चलिए बात करते हैं। उसके लिए मैंने कुछ फैक्टर्स आपके लिए लिख के रखे हुए हैं। आ, सबसे इंपॉर्टेंट है कि पॉजिटिव फैक्टर्स क्या हैं। आपको मेरे पीछे एक स्लाइड दिख रहा है, इसमें देखिएगा आप, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं buying interest in HDFC bank. Last session में एचडीएफसी बैंक में फिर से बाइंग शुरू हुई है। इसको आप बॉटम बाइंग भी कह सकते हैं, बॉटम फिशिंग भी कह सकते हैं। इंपॉर्टेंट है ये कंटिन्यू करें। जैसे ये कंटिन्यू किया तो आप समझ सकते हैं कि अकेला एचडीएफसी बैंक मार्केट को लिफ्ट करा सकता है। सेकंड है मार्केट मूड। देखिए मार्केट के तीन मूड होते हैं, fear, extreme fear, greed and extremely greedy. जब मार्केट एक्सट्रीमली ग्रीडी होता है तो हम सेल की तरफ ज्यादा ध्यान देते हैं। जब मार्केट एक्सट्रीमली फियरफुल होता है तो हम बाई की तरफ ध्यान देते हैं। कुछ टाइम पहले लास्ट वीक में मार्केट एक्सट्रीमली फियरफुल था, अब वापस से फियरफुल पे आ गया है और ये टाइम जो भी करंट सेंटीमेंट बिल्ड हुए हैं उनको कैरी करने के लिए होता है, एंड that is bye. तो हम इस टाइम बाय करेंगे। रिलायंस एक अकेला अपना एक अनदर हैवी वेट, 29,000 का सपोर्ट है इसके पास में। यहां पर देखने वाली बात है कि 29 अगर होल्ड कर लेता है तो एचडीएफसी बैंक और रिलायंस दोनों में अगर बाइंग आती है तो कल ही हो सकता है हमें 250 300 के लेवल देखने को मिल जाए इन निफ्टी के अंदर। बात करें पीएसयू बैंक्स में लगातार हाई पे हाई बन रहा है, तो पीएसयू बैंक्स में भी ये पॉइंट हमारा कंटिन्यू करेगा कि आगे भी अभी स्टीम बाकी है। उसके बाद में ये हमने डिस्कस कर लिया फिफ्थ पॉइंट, that fifth और सिक्स पॉइंट हमने डिस्कस कर लिया कि ओआई डेटा भी सपोर्ट कर रहा है इसको। बस अब एक चीज को समझिएगा, सारी चीज पॉजिटिव नहीं होती हैं, कुछ चीजें हमारे पास ऐसी हैं जिनको आप कहेंगे कि थोड़ा सा नेगेटिव भी हो सकता है, जिसमें से ग्लोबल मार्केट हमारा रेड में क्लोज हुआ है, राइट, ये बात ध्यान रखिएगा। सेकंड, सेक्टर रोटेशन, ऐसा लग रहा है कि कुछ सेक्टर जो काफी अच्छा राइज कर रहे थे अब वो रोटेट करने जा रहे हैं। पीएसयू बैंक में या मैं कहूँगा बैंक निफ्टी में बाइंग आती है तो किसी सेक्टर में तो पैसा जैसे निकाला जाएगा वही तो हमारे बैंक्स के अंदर जाएगा। तो ऐसा लग रहा है कि IT sector में, ऑटो में और फार्मा में सेक्टर रोटेशन आ सकता है। यहाँ पर थोड़ा सा आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है और इसके लिए नैस्डैक अगर रेड में क्लोज होता है तो IT sector के ऊपर डेफिनेटली हमें इंपैक्ट देखने को मिलेगा।
अभी जैसे हम पुरानी एनालिसिस की बात करते हैं तो मैक्रो इकोनॉमिक डेटा के अकॉर्डिंगली ऐसा जो हमारा आज डेटा बिल्ड हो रहा है, similar kind of data was available at 2014। तो 2014 के बाद में अगर 2015 का अगर आप चार्ट देखेंगे वहां पे आपको गिरता हुआ नजर आएगा। उसमें अब हम क्या कर सकते हैं, अभी ऐसा लग रहा है कि जो अभी हमने टारगेट डिस्कस किया ना 22,400 से लेके 600 का, ट्वेंटी फोर्थ जो हमारा आने वाला वीक है, coming week, that is twenty fourth of Feb, right, यहां तक आप कह सकते हैं कि मार्केट पॉजिटिव रहेगा। अभी के लिए कोई नेगेटिव न्यूज जो अभी हमने डिस्कस किया है नहीं लग रहा कि मार्केट को इंपैक्ट करेगा, क्योंकि ओआई डेटा भी इस टाइम पे पॉजिटिव ही बिल्डअप शो कर रहा है। थोड़ा सा वीडियो आपको बड़ा हो सकता है, मैंने अलग अलग वीडियो नहीं बनाया निफ्टी का और आ, बाकी एनालिसिस का, इसे मैं इंक्लूड किया सो that हमें ज़्यादा ना देखना पड़े। यहाँ पर देखिएगा मेरे पीछे आपको चार्ट नजर आएगा, यहाँ पर ये 22,000 पे है, ये हमारे पास इधर देखिएगा ट्वेंटी सॉरी फिफ्टी टू, twenty two thousand पे 52 लाख हमारे पास पुट राइटिंग हो रहा है, 39 लाख हमारे पास कॉल राइटिंग हो रहा है, मतलब यहाँ पर पॉजिटिव है। ऊपर की तरफ आते हैं, 22,100 पे हमारा 40 लाख का रेसिस्टेंस है, 20 लाख का सपोर्ट है। बस यही एक लेवल ऐसा है जो निफ्टी कल ओआई के बेसिस पे अगर टेक आउट कर लेगा तो ट्वेंटी फोर्थ से पहले ये जो लेवल हमने डिस्कस किए थे ये हमें देखने को मिलेंगे। तो नाइनटीन्थ, ट्वेंटियथ, वन, टू, थ्री, तो ये हमारे पास में लगभग इन पांच दिन के अंदर ये हम टारगेट लेकर चल रहे हैं that market in last Saturday तक, कमिंग फ्राइडे एंड तक या सैटरडे तक ये लेवल को टच कर लेगा। ये सारा का सारा इंडिकेशन कर रहा है। अब इसी को शुरुआत करते हुए मंडे का सेशन हमारा कैसा रहेगा चलिए देखते हैं। और फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसके बाद जो भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल हैं, हमारे वेबसाइट का लिंक और कुछ डीमेट अकाउंट के लिंक्स और सबसे इंपॉर्टेंट टेलीग्राम का लिंक जहां पर लाइव सपोर्ट में हम आपको सपोर्ट करते हैं। कुछ चैनल्स हमारे नाम पे टेलीग्राम का आपसे पेमेंट मांगते हैं, प्लीज़ मत दीजिएगा, वो फेक हैं, फ्रॉड हैं। कोई भी पेमेंट आपको वहां नहीं देना, उनको ब्लॉक कीजिएगा सो that कभी भी आपके सामने ऐसा दोबारा वो नजर ना आए। और चलिए बात करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं चार्ट के ऊपर अगर मैं आपको दिखाऊं, देखिएगा ये वाला पार्ट है, यहाँ पर मैं आपसे ऐसे कह रहा था, ये अगर इसको आप करेंगे यहाँ पर इधर, ये क्या बन गया आपका इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर, ठीक है। ये एक पॉजिटिव हमारे पास में एक बुलिश पैटर्न होता है। उसके अलावा ये हो गया हमारा वन, टू की बात करें, top one, top two and top three. बस हमारे पास में यही एक लेवल है। अभी आपने देखा था कि ट्वेंटी टू वन हंड्रेड पे फोर्टी लाख हमारे पास रेजिस्टेंस था, ट्वेंटी टू वन हंड्रेड पे पुट साइड पे ट्वेंटी लाख का सपोर्ट था। तो बस यही लेवल हमारे लिए थोड़ा सा हर्डल है, ये क्रॉस हो जाएगा तो ट्वेंटी फोर से पहले जो हमने लेवल डिस्कस किए थे वो हम आराम से देख पाएंगे। तो I should say हमें बाइंग भी ट्वेंटी टू वन हंड्रेड के ऊपर ही करना चाहिए। मार्केट को जाने दीजिएगा, हो सकता है गैप अप ओपन इसी के आसपास हो और राइज करें। यहां होल्ड कर लेता है मार्केट, निफ्टी यहां होल्ड कर लेता है तो यहां पर आपका कॉल बाय बनेगा। ये ट्वेंटी टू वन हंड्रेड ट्रिपल टॉप बना देगा। इसको सस्टेन नहीं कर पाया तो याद रखेंगे ट्रिपल टॉप एक पावरफुल बीरिश पैटर्न भी होता है, तो यहीं पर आपका सेल बनेगा, जिसको आप सेल ऑन राइज भी कह सकते हैं या पुट बाय कर सकते हैं। टारगेट रहेगा ट्वेंटी टू थाउजेंड का। क्यों? क्योंकि यहीं पर मैक्सिमम सपोर्ट भी अवेलेबल है। तो मैक्सिमम नीचे गिरेगा तो ट्वेंटी टू, तो हो सकता है एक दिन थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग दिखाए और अगली बार फिर से एक बाउंस बैक करे और इस बार ब्रेक कर दे। और हो सकता है by the end of the day, मतलब हाफ डे के बाद में जो हमारा ओ आई बिल्डअप है, जिसको आप ऑप्शन चेन से समझ सकते हैं, वो भी ये कहे कि अब सेल ऑन राइज के बाद में इमीडिएटली जैसे ट्वेंटी टू थाउजेंड टच होगा, यहां से बाय ऑन डिप भी आपका बन रहा है। तो ये लेवल क्रूशियल लेवल है। Any level below this will be good और फिर आपका पुट बाय कंटिन्यू करेगा, जिसमें आपका टारगेट हो सकता है ट्वेंटी वन एट हंड्रेड से लेके सिक्स हंड्रेड, क्योंकि उसके बाद में कुछ नहीं तो ये लेवल हमारे वापस से टच किए जाएंगे। बाकी यहाँ पर सपोर्ट वन है, ये सपोर्ट टू है, तो कुछ ना कहीं लग रहा है कि ये हमारा जो, अ, प्रायोरिटी की बात करें तो बुलिश प्रायोरिटी है, क्योंकि हमारा जो सपोर्ट टू है वो सपोर्ट वन से काफी ऊपर जाकर, अ, बना है। It indicates a positive momentum, but market है और हम इंट्राडे ट्रेडर हैं, तो इस बात को ध्यान रखिएगा दैट ये लेवल आपका ब्रेकआउट होना जरूरी है। तो कोई भी कॉल बाय इसके ऊपर बनेगा इंट्राडे के लिए, यहीं पर आपका सेल बनेगा और ट्वेंटी टू थाउजेंड आपका क्रूशियल लेवल है। मैं तो बहुत सारा सपोर्ट है यहाँ पर, तो आपका जो भी तीस चालीस पॉइंट आपके हाथ लगेंगे उसको बुक कीजिएगा और बैठिएगा। उसके नीचे जाता है, रेसिस्टेंस फेस करता है तो री एंटर करेंगे, कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो ये रहेगा हमारा complete outlook in Nifty. Next हमारा रहेगा बैंक निफ्टी के लिए। बैंक निफ्टी में भी अगर पैटर्न चेक करेंगे तो ये डबल बॉटम ही बन रहा है और यहाँ भी एस वन और एस टू ऐसे ही बन रहे हैं। हमारा जो अगला सपोर्ट है वो थोड़ा सा हायर लो पे बना है और ये हमारे पास में एक मेजर हर्डल है and that is coming around forty six five hundred का। ये अगर टेक आउट कर लेता है तो एक अच्छी सी आपको राइज देखने को मिलेगी। तो बस हमें इसी को फोकस करना है। तो इसको हम क्या करते हैं, चेक करते हैं on our option chain also. तो वापस से आते हैं, यहाँ पर देखिएगा फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर एटीन लाख एंड इलेवन लाख, कोई खास बड़ा नहीं है और फोर हंड्रेड पे बराबर है और नीचे की तरफ बराबर है। इसका मतलब है ज़्यादा चांस इधर भी हमारे पास में ऊपर की तरफ के लेवल के हैं। सो हमें कोई भी अगर बाय करना है तो इसी लेवल के ऊपर, तो हमारा क्या होगा, any call buy will be above forty six five hundred.
और ये अगर ब्रेक करता है तो वापस से 48,500 के लेवल रेडी हो जाएंगे और twenty four thousand, sorry, twenty fourth of Feb तक हो सकता है हमारा ये आउटलुक भी कवर हो जाए। थोड़ा सा मार्केट फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड के नीचे आपने देखा होगा, फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड के नीचे, ये थोड़ा सा हमारे लिए डाउटफुल है। तो इसके नीचे जाने के बाद फ्लैट ओपनिंग के केस में हमारा पुट बाय बनता है और इसके ऊपर हमारा कॉल बाय बनेगा। इसके बीच में देखिए जिगजैग मूवमेंट है, मैं कहूँगा नो ट्रेड काफ़ी अच्छा रहेगा। फिर भी अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी नजर आएगी तो मैं आपको टेलीग्राम पर डेफिनेटली अपडेट कर दूंगा। फिलहाल मेरा यहाँ पर कोई आउटलुक नहीं है सेल ऑन राइज का। यहाँ पर डेफिनेटली हमारे पास बाय ऑन डिप बनता है। ये बाय ऑन डिप मतलब यहाँ पर पॉजिटिव आउटलुक है तो क्यों हम सेल ऑन राइज की बात करें। तो बाय ऑन डिप डेफिनेटली 46,300 पे हम कर सकते हैं, बट सेल ऑन राइज नहीं बन रहा है। और ये अगर टेकआउट किया तो समझिएगा कि आपका हो सकता है कल ही आपको 47,000 के लेवल देखने को मिले, क्योंकि पीएसयू, एचडीएफसी सारे सपोर्ट कर रहे हैं और ये एक अच्छा मोमेंटम गेन करा सकते हैं बैंक निफ्टी को भी। तो ये आउटलुक रहेगा हमारा बैंक निफ्टी के लिए। फाइनेंशियल निफ्टी के बारे में बात करें, फाइनेंशियल निफ्टी में ओआई के बेसिस पे 2500 का रेसिस्टेंस है, तो कोई भी अगर कॉल बाय आपको करना है तो इसके ऊपर जाने के बाद ही आपका कॉल बाय बनेगा और ये लेवल 520 तक आप एक्सटेंड कर सकते हैं। ये मैंने क्या किया है, जो हमारा रिसेंट हाई बना था उन सबको कनेक्ट करते हुए हमने सारे हाइज को कनेक्ट किया है और ये एक ट्रेंड लाइन प्लॉट कर दिया है। तो जिस ट्रेंड लाइन के ऊपर जाने के बाद अपने आप को होल्ड करता है फाइनेंशियल निफ्टी, तो ये इन्हीं लेवल के आसपास आपको देखने को मिलेगा। तो कोई भी लेवल अगर आपको मिलता है इसके ऊपर, यहाँ पर आपका कॉल बाय बनेगा और अगर आपका कोई भी पुट बाय बनता है तो 2440 के नीचे बनेगा। और याद रखें हमारे पास में रेसिस्टेंस अवेलेबल यहाँ पर है, तो कहीं ना कहीं 2400 पे सपोर्ट भी है। तो यहाँ पर हो सकता है आपको सेलिंग साइड में कम अपॉर्चुनिटी मिले, तो सेल करने की बजाय अगर हम बाय ऑन डिप की तरफ ध्यान दें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। अगर आपको लग रहा है कि मार्केट पॉजिटिव है, सब कुछ ठीक चल रहा है, तो 2400 के आसपास आने के बाद में आपका बाय ऑन डिप भी नजर आएगा और फिर से आपका टारगेट रहेगा 2500। एनीथिंग बिलो 380, एनीथिंग बिलो 380 तो आपके लिए कहीं ना कहीं ये मिलेगा आपका पुट बाय के लिए। तो आपका 440 से लेकर 400 तक ही आपका एक छोटा सा आउटलुक बनता है पुट बाय का। अदरवाइज नो ट्रेड रखेंगे, जरूरी नहीं कि हर बार पुट बाय करना चाहिए, थोड़ा सा वेट करें, हो सकता है आपको अच्छा सा कॉल बाय का ऑप्शन मिले। इसके नीचे मैं कहूँगा फिर आपका एक कंफर्म हो जाएगा कि हाँ पुट बाय बनता है, फिर आपका टारगेट बड़ा रहेगा and that will be in financial Nifty. चलिए अब इंट्राडे के लिए स्टॉक्स को भी एनालाइज करते हैं। लास्ट जो हमने स्टॉक्स प्रोवाइड किए थे उसमें कोरोमंडल और ग्रैन्यूल्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, बाकी हमारे दोनों स्टॉक फ्लैट रहे। तो यहाँ पर देखिएगा ये हमारा पहला पिक रहेगा, वो रहेगा H D F C life. अगर H D F C life को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये एक लाइन अगर मैं ऐसे ड्रॉ करता हूँ तो आपको देखिए ये कुछ ऐसा नजर आएगा और ये लाइन इंडिकेट कर रही है अ काइंड ऑफ ब्रेकआउट। यहाँ पर एक लो बना, अगला हायर लो बना और फिर से इसने, तो ये लाइन आपका एक बड़ी मूवमेंट लेकर आएगी। हम क्या कर सकते हैं, 590, 495 के ऊपर जाने के बाद में H D F C life में बाय कर सकते हैं। कोई भी अगर ट्रेड आपका नीचे की तरफ बनता है तो यहाँ पर 588 से लेके 89 के नीचे अगर ब्रेक करता है तभी आपका ट्रेड बनेगा। जो पूरा पूरा सेटअप बन रहा है वो तो ये बन रहा है कि इसके ऊपर जाता है और राइज करता है, तो कुछ नहीं तो पहला टारगेट आपका 600 का रहेगा, सेकंड टारगेट 605 से लेके 610 के बीच में आपका निकल के आएगा। और यहाँ पर रखिएगा मैक्सिमम स्टॉप लॉस आपका 5 पॉइंट का होना चाहिए, 4 भी बनेगा। और अगर आप पुल बैक के बाद लेते हैं उस जो भी हमारा लो बनेगा तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी H D F C life में, और ये लेवल काम करेंगे for buy and below this for sell. Next रहेगा रेक लिमिटेड। रेक लिमिटेड ने रिसेंटली एक लो बनाया था and it took a support around 450, 450 से बाउंस बैक किया, जो एक हमारा ट्रेंड लाइन पहले चला रहा था वापस से उस पर रेसिस्टेंस फेस किया, वापस नीचे आ गया। अब हमारे पास जो आउटलुक निकल के आ रहा है वो सिंपल है, वो ये है कि इसको 30 मिनट टाइम फ्रेम पर जब मैंने प्लॉट किया सो इट्स फाउंड दैट यहाँ से ये देखिएगा ये लाइन बना और नीचे की तरफ हमारे पास ये लाइन बना। ये ऊपर का जो लाइन है हमारे पास में ये वाला, this is coming around somewhere close to 476 से लेके 477। ये ब्रेक करता है तो याद रखिए ऊपर भागेगा 490 के टारगेट के लिए, तो इसी के ऊपर आपका बाय नजर आता है। नीचे के लिए 470 पे सपोर्ट लिया था, उससे पहले यहाँ पर गिरने के बाद फिर से बाउंस बैक किया था, तो यही लेवल हमारे लिए काम करेगा for any kind of sell. इसके नीचे जाने के बाद में आपका सेल इनिशिएट होता है, मैक्सिमम स्टॉप लॉस आपका 4 और अगर ठीक से करेंगे तो 3 भी आपका निकल के आ जाएगा। तो इस लेवल के ऊपर जाने के बाद में थोड़ा सा वेट कीजिएगा, पहले 15-20 मिनट कोई ट्रेड मत लीजिएगा किसी भी इंडेक्स के अंदर, किसी भी स्टॉक के अंदर, वेट करेंगे तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो ये रहेगा buy and this will be for sell, और ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा रेक लिमिटेड में। Next will be Tata power. Tata power का एक नया प्रोजेक्ट मिला है, तो उसको देखें तो यहाँ पर चार दिन से देखिए उसी जोन में अटका हुआ है। इस तरह के पैटर्न ना एक ब्रेकआउट को इनिशिएट करते हैं, तो ये जो पैटर्न बन रहा है ये हो सकता है हमारे लिए काफ़ी अच्छी अपसाइड मूव लेके आए। और फ्रेंड्स ये जो भी मैं आपको यहाँ एनालिसिस कर रहे हैं मेरी पर्सनल एनालिसिस है, कोई भी अगर आप ट्रेड लेते हैं तो खुद एनालिसिस जरूर कीजिएगा और अपने फाइनेंशियल कंसल्टेंट से एक बार सलाह लीजिएगा। ये investment एडवाइस बिल्कुल नहीं है, मैं यहाँ पर आपको सिर्फ चार्ट ट्रेड करना सिखाता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखेंगे करंट क्लोजिंग की बात करें टाटा मोटर्स टाटा पावर के अंदर, सो दैट इज 376। यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे तो मैं क्या करूँगा, इसको लाइन में ऐसे कन्वर्ट कर देता हूँ चैनल के अंदर एंड फिल ऊपर की तरफ 3, ये आएगा ना 379, तो 379। नीचे की तरफ अगर मैं करता हूँ यहाँ पर वापस से आते हैं और थोड़ा सा देखते हैं, and this is coming around three seventy, ये तो 375 बन रहा है, 375, सो 374 ले लेते हैं। ये लेवल अगर टाटा पावर होल्ड कर लेता है, राइज करके इसके ऊपर जाएगा, होल्ड करता है तो यहाँ पर बाय इनिशिएट होगा। ये चैनल में ट्रेड कर रहा है, इस चैनल में अगर ऐसे चलता रहेगा तो नो ट्रेड रहेगा। इसके नीचे आके इसको होल्ड करके राइज करता है, फॉल करता है मतलब, तो यहाँ पर आपका सेल बनेगा in Tata power. Next pick रहेगा गुजरात गैस। गुजरात गैस में क्या हुआ है, एक काफी अच्छी राइज के बाद में गुजरात गैस वापस से आया। एक सपोर्ट था गुजरात गैस के पास 550 का, आज उसके नीचे जाके उसने क्लोज किया है।
बाउंस बैक आता है तो यही लेवल आपके लिए बाय इनिशिएट करेगा। तो इसके ऊपर जाने के बाद होल्ड कर लेता है तो यहाँ पर आपका बाय बनता है। तो और इसके ऊपर 15 मिनट भी होल्ड कर लेगा तो काफ़ी अच्छी बाय बनेगा। तो नाइन थर्टी थर्टी फाइव तक होल्ड कर लेता है तो काफ़ी अच्छी मोमेंटम बनेगी और ये राइज करेगा, जिसमें टारगेट आपके हो सकते हैं आराम से ट्रिपल फाइव और फाइव सिक्सटी के भी। पाँच पॉइंट का इसमें स्टॉप लॉस रखिएगा मैक्सिमम और थ्री पॉइंट का टाटा पावर के अंदर। नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो ये वैसे भी एक राइज के बाद में ऐसा लगेगा ये कॉन्टिन्यूटी पैटर्न है। इस तरह के पैटर्न को कॉन्टिन्यूटी पैटर्न बोलते हैं। ऑलरेडी अपने सपोर्ट को ब्रेक कर चुका है। So in case if it break 541 तो फर्दर फॉल करेगा और इसमें फिर आपका टारगेट देखिए बड़ा ही नजर आ रहा है, तो 535 और 530 के लिए गिर सकता है। तो इसके नीचे आपका यहाँ पर सेल इनिशिएट हो जाएगा गुजरात गैस के अंदर। तो गाइस ये रहेगी हमारी एनालिसिस फॉर मंडे। और जाने से पहले वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care guys, have a nice day, bye bye.